What is the potential difference between point C and D in the circuit shown in the figure in steady state? Steady state में आपको बोला गया है, यहाँ पे कैपेसिटर्स आ गए हैं अब, तो C and D। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कैपेसिटर्स जब सीरीज़ में लगे होते हैं तो ये क्या करते हैं, ये डिफरेंट वोल्टेजेस का ड्रॉप करेंगे। सिमिलरली रेजिस्टेंसेस भी डिफरेंट वोल्टेजेस का ड्रॉप करेगी। जब कैपेसिटर की हम बात करते हैं तो कैपेसिटर चार्ज होल्ड करता है, कुछ Q1 इस पे होगा, कुछ Q2 इस पे होगा, पर Q1 और Q2 क्योंकि साथ में ये वाली प्लेट्स पास-पास में अटैच्ड हैं तो वैल्यू सेम भी होनी ज़रूरी है। तो Q and Q लिख सकते हैं हम, है ना। Now Q small q जो है वो हो जाएगा आपका CV के बराबर। तो इससे हमको पता चलता है कि potential drop across any one resistance कुछ इस तरीके से रिलेटेड है। V1 upon V2 अगर मैं करता हूँ यहाँ पर, तो इसकी वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, ये हो जाएगी C2 upon C1, जो कि टू इस टू वन बोल देते हैं। चलो अभी मैं इस क्वेश्चन को इस पॉइंट पे अटका देता हूँ, मतलब इस पार्ट को मैं यहाँ पे जोड़ देता हूँ। पता है क्यों? क्योंकि अभी प्रॉब्लम है इस एक ओम रेजिस्टेंस की, क्योंकि जब सिस्टम स्टेडी स्टेट पे है ना तो करंट कुछ इस तरीके से चल रहा है। करंट का डायरेक्शन भी ध्यान रखें क्योंकि हमको हायर पोटेंशियल वाला पॉइंट वहीं मिलेगा। तो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ टोटल रेजिस्टेंस की, सिक्स प्लस थ्री नाइन और एक टेन, तो आपका करंट ऑब्वियसली सिस्टम में वन पॉइंट टू एम्पियर का है, जिसका मतलब है अगर मैं यहाँ से यहाँ तक का पोटेंशियल ड्रॉप देखूँ तो मेरे को जो एक्चुअल पोटेंशियल का गैप मिल रहा है वो मेरे को मिल रहा है आ, मतलब V across the system V A B जिसको हम बोल सकते हैं, क्योंकि इस ए और इस बी के बीच का है। तो वी ए बी की वैल्यू हमको मिल रही होगी twelve minus I R which is equal to twelve minus one point two, ten point eight volts का आपको रेजिस्टेंस मिल रहा है। और टेन पॉइंट एट वोल्ट्स कुछ इस तरीके से अगर डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं तो हम यहाँ पे अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो we one और we to जो कि टू इस टू वन के रेशियो में जाएगा, इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि V one plus V two should be equal to ten point eight, और टेन पॉइंट एट जो हो जाएगा वो यहाँ से हम लिख सकते हैं V one is equal to two V two, तो three V two is equal to ten point eight, V two की वैल्यू आ जाती है थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट्स, ठीक है। We to अगर थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट्स है तो हमको इस पॉइंट का एग्जैक्ट पोटेंशियल पता चल गया जो कि ten point eight minus three point six हो जाएगा। कितना होता है यार, सेवन पॉइंट टू होता है क्या?
वही होता है। 7.2 वोल्ट्स पोटेंशियल मिला पॉइंट सी का। भाई ये हुआ है आधा क्वेश्चन, कोई बात नहीं, हिम्मत अभी बची हुई है। सेकंड हाफ की बात करते हैं। तो जब सिक्स और थ्री को मैं डिटरमाइन करना चाहता हूँ कि ये कितना पोटेंशियल ड्रॉप दिखाएंगे, तो यहाँ पे भी आपका काम बड़ा सिंपल है, क्योंकि आई की वैल्यू सेम है तो V one upon R one should be equal to V two upon R two, है ना। इसको अपन नीचे थोड़ा सा क्लियर तरीके से लिख देंगे कि V one upon R one is equal to V two upon R two, क्योंकि इन दोनों में करंट सेम जा रहा है। और यहाँ से आ जाता है V one upon V two is equal to one by two, और वापस बात वही हो गई कि V one plus V two is equal to ten point eight है इस बार, लेकिन आपका two V one is equal to V two बन रहा है, जिसका मतलब है आप यहाँ पे वी वन इंटू थ्री कर सकते हो। थ्री वी वन की वैल्यू टेन पॉइंट एट, जो कि अगेन थ्री पॉइंट सिक्स आ जाती है वी वन की वैल्यू। तो अब इस बार यहाँ से यहाँ का ड्रॉप जो है वो है थ्री पॉइंट सिक्स, जिसका मतलब है बचा हुआ ड्रॉप यहाँ से आएगा जो कि हो जाएगा सेवन पॉइंट टू का ड्रॉप। हाउएवर क्योंकि ये पॉइंट ज़ीरो है और यहाँ से थ्री पॉइंट सिक्स का आया, तो ये डी पॉइंट भी थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट्स पे ही होगा, ठीक है। सेवन पॉइंट टू का ड्रॉप अगर आप दिखा रहे हो तो बात वही हो जाती है, टेन पॉइंट एट में से सेवन पॉइंट टू माइनस करते तो भी डी पे पहुंच जाते हम, और डी पॉइंट की वैल्यू आ जाती थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट्स। अब इन दोनों का डिफरेंस हम लोग देख लेते हैं, तो seven point two minus three point six is three point six, ठीक है। तो बिल्कुल डिटेल में जाके अपन ने इसको सॉल्व किया है, बिल्कुल कोई शॉर्टकट नहीं लगाया। होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो।